हर एक जंग की वजह स्वार्थ होता है और उसका अंद इतिहास क्या था किया लुए प्रड़ में और दूजना को अुए अुए सुना करें। वाले算 offs प्यादी तो, स्क्राइज में आए। वुक्स जाय वहाराँ क्या जल्ली 32 चमान आए खान आए इधी श्यार ओष्द द kijken कर एंटरें धूरें जरD t ugly कि अरफे कि अर्वार। कि अरफे कि अर्वार्व अर्वार्व घँजेना करने दूद अल meant भागा, बफडय का अल में हुज हुआ हुआ, हुआ हुआ! ओू झाई! लाइव चाहिए जीनी डालने पर जहां चीटी भी नहीं आती वहां पर तुम्हें लाइव चाहिए मैं मास्टर नहीं हूँ फिर भी सब समझ में आये ऐसा पाठ पढ़ाओंगा लाइव भी उप लाइव kingdom हमारे तीन जवानों की जान गई है अगर हमने उस राक्षस को नहीं पकड़ा तो अंजाम और भी बुरा हो सकता है पिछले बार के चुनाव में पूरी तरह से पराजित होकर अपना जंडा फैराने में नाकाम रही ऑपोजीशन पार्टी इस बार के चुनाव में राज की सूरिया पार्टी और अपना देश पार्टी के सहयोग से बहुमत में आकर इस बार सरकार बनाने जा रही है और इस बार इस राज में माननिय गुरुकांट बंडरी जी को मुख्यमंद्री पद के लिए चुना गया है इस महिने की 29 तारिक को राजपाल के सामने वो शपत ग्रहन करेंगे ऐसा अपना देश पार्टी के अध्यक्ष रगुवीर बंडरी जी ने इस्पश्ट किया है इनने तिवारी के हवाले कर दो भाई ने ओर्डर दिया है इनने तिवारी के हवाले कर दो बहप पीटा मगर कोई बचाने नहीं आया एई साइज देखकर मचली के टुकड़े करो जैसे मैं इनका करने वाला हूँ उन्हें खाने में आसानी होगी भाई फिक्र मत करो और शिप भेज़ दो मैं माल लेकर आजाओंगा आज से ये पोट एरिया हमारा नहीं हुँए हाँ हुए हुँए हुए कि अन्यों एफुचर की करना क्या रिल मैं अंतल कि और सब यसे हैं कि Francis कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि खरे खरे के प्रुण प्रिणों झारे के लुटgic कि खरे एंग कि अचओी जी एंग कि ऑमा neutrIGHT कि खरे एंग यू इंग कि गाल कर दो कर दो इतना खिलाता पिलाता हो फिर भी एक हुसे में गिर रहा जा मैं जब मारता हूं तो सांस लेन का ओप्शन भी नहीं चुड़ता डायरेक्ट खिताब पर कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तेरे सपोर्ट में आने के लिए तेरे साइड से कोई नहीं बचा सिवाए तेरे लोगों की हट्डी तोड़का मेरा भी बदन बहुत दुखा एक दो पैक से कुछ नहीं होने वाला एक साथ दो दो मर्डर एक किस ने किया यार पनंबुर रेल्वे स्टेशन पर ट्रेन ट्रैक पर ही चल कराती है ये बात सब को पता है लेकिन वो लाशों के उपर से गुज़र कराती है ये बहुत कम लोग चांदे हैं बारिश के आने का इंतजार करने की जरूरत नहीं है लेहरे ही किनारों के कचड़े को धो कर क्लीन कर देती है हाल ही में बने लोग सभासदस्य और भारी मात्रा से जीते हुए एक नातने वालकर कोला से रोणापूर जाते समय एक जबरदस सड़क हाथसे में उनकी मौध हो गई राजी के सभी बाती के लोग उनकी मृत्यू पर शोक रकट कर रहे हैं तेरे पास कैपैसिटी है इसलिए काम के लिए तुम्हें रोणापूर भेज रहा है तुम्हें रोणापूर जाने से पहले मैंगनूर पूर्ट एरिया जाकर वहाँ काम नप्टाना वहां बहुत से लिगल बिजनस से रहे हैं और वही इंपोर्टर एक्टपूर्ट का मेंट पॉइंट भी है सर्थ मैं रोणापूर जा रहा हूँ आज की इस सिच्वेशन का मैं इसलिए दो साल से इंतिजार कर रहा था यह मौत की जंग है वहाँ इंसान के रूप में एक राक्षस है उसके सामने अगे को निजल यूठाता तो वह उसे मौत की सजादे देता है छोटे से क्लर्क से लेकर क्लास वन आफिसर तक उसके सामने सर जुकाते हैं पूरी गर्वर्मेंट उसके सामने घुटने देखती है पॉलिटिकल कॉंटेक्ट्स के वज़ए से कोई उसे छूब भी नहीं सकता एविडेंस और प्रूफ के दिना हम उस पर किसी तरह का कोई एक्षन नहीं ले सकते हैं और इन सब की वज़ए से ही हम डेपार्टमेंट के कई जवान भी खो चुके हैं इस बार इस ऑपरच्रेटी को हम मिस नहीं कर सकते हैं और तुम्हें कॉप और इस मिशन पर जा रहे हो इस बात के बनक किसी को भी लगनी नहीं चाहिए यहां तक कि तुम्हारे साथ चलने वाले साय को भी यह सब अपने ही बंदे हैं किसी को एपी जर्ली बोल कर रवाना करने आएं विशनु गणा पता है सिरा ने पहले ही तुम्हारे बारे में बहुत कुछ बताया है पोर्ट और रोडापूल में बहुत अंतर है यहां तक कि गोली और बोली में भी जमीन आस्मान का अंतर है यहां ताकत नहीं चलती दिमाग चलता है नहीं समझे दीरे दीरे सब समझ जाओगे यहां पर बहुत सारी कंपनीज हैं यह देखो सिमेंट प्लैंट इससे निकलने वाला वेस्टेज भी करोड़ो रुपे का है भाई के हाथ के नीचे सैकड़ो लोग हैं लेकिनी सद्ड़े पर जो राज करता है उसका नाम है काशे अरे रे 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 रूठ तेरा पाप और तेरा भाई उस ड्रम के अंदर इन तीनों ड्रमों में से अगर तुने पहले खाली वाला ड्रम उठाया तो दोनों को छोड़ दूँगा हां लेकिन अगर तुने भरा वाला उठाया तो उनकी मौत का जिम्मेदार तु खुद होगा अब उनकी जान तेरे हाथों में है कि खड़ा क्यों है चल शुरू हो जाँ हुआ है हुआ हुआ है हुआ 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 है कि अच्छिव पाप की मौत का जिम्मेदार मेटा बना ना तुझे एक चांज और लेता हूं अपने भाई को बचा ले अब की बार भरे वाले ड्रम पर हाथ रख किया लाग सूपर्थ बजा लिया बहुत बढ़िया तू तो बज गया तू तो बज गया चोटे भाई ने बड़े भाई को बचा लिया लेकिन बड़े भाई को चोटे भाई को भी बचाना चाहिए ना तू बड़ा होकर भी उसकी चान नहीं बचा पाया इसलिए तुझे चीने का कोई अधिकार नहीं है भाई यह गणा है पोर्ट एरिये से आया है यह है तेरा रूम कुछ भी नया लेने की ज़रूरत नहीं है सब कुछ यहां पर है खाने की कैंटीन भी वेज चाहिए नौन वेज चाहिए दोनों यहां मिलता है एक रहता था यहां पर लेकिन उसे गह हुए तीस महीने हो गए गर पर नहीं उपर आज हमारी पाटी सबसे ज्यादा सीट लेकर जीत कर आई है गर की बाद आये साइब आये साइब आये साइब आये साइब आये नमस्कार बैठिये एक्सक्यूज में सर रोडापुर में आपकी पार्टी के खिलाब कोई भी पार्टी अपना कैंडिडेट इलेक्शन में उतारने की हिमत नहीं कर पाई आने वाले बायो इलेक्शन में कौन सा कैंडिडेट होगा इसका कोई फैसला हुआ है क्या सर पार्टी में जवाब देने के लिए ये समय सही नहीं है एक नाथ निम्बलकर जी बहुत अच्छे इनसान थे उनके देहान से हम सब के दिल को चोट पहुची है अपनी पार्टी की तरफ से उनके मृत्यु के लिए हम शोग प्रकट करते अगले उम्मीदवार के लिए अभी फैसला नहीं लिया गया है पार्टी में विचार विमर्ष करने के बाद अगला उम्मीदवार कौन होगा ये मैं आप सब को बताऊंगा हमारे डिपार्टमेंट का एक आफिसर तुम्हें रोनापुर में सपोर्ट करेगा तुम्हें जो भी चाहिए उसका इंतजाम वोख कर देगा लेकिन उसके चेहरे से तुम्हें अन्जान रहना होगा और वो भी तुम्हारे चेहरे से अन्जान रहे इस बात का तुम्हें पूरा धान light नहींगा तर्फ। लाइडर धान्यू है कि यह पॉलो कर रहा है यह पेच्छे आ रहा है कि रुक तजह भी बता दियूं हलो मैं तब से देख रही हूं तो मुझे फॉलो किये जा रहे हो क्या सबचते हो अपने आपको हां स्टाइल से मैं स्पेक्स लगाकर जेंटल्मेन बनकर फॉलो करोगे तो पता नहीं चलेगा तुम जैसे गुंडों को बदमाशों को मैं बहुत अची तरह से जानती हूं मेरे साथ यह सब नहीं चलेगा क्या देख रहे हो ऐसे चुप चाप चलते बनो यहां से एक मिनिट भी यहां रुके ना तो पुलीस को कॉल कर दूंगी कवर एक्सचेंज हो गया है हाँ ओ नू थैंक यू आवाज अच्छी है कि अच्छी हुआ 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 है हुआ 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 है कौन हो बेटा कौन चाहिए तुम्हें इसे जानती है यह पुलिस है यह पुलिस है मेरे कहने पर चलता तो एक पुलिस वाला ही बनता लेकिन उसने मेरी नहीं सुनी और वो एक गुंडा बन गया सालों मेहनत करके मैंने उससे पाला पोसा पर कोई फाइदा नहीं अब वो कहा है मुझे नहीं पता और अगर पता भी होता ना तो मैं क्यूं बताती तुम्हें मैं तो उसकी बात भी नहीं करना चाहती या बिंदू एक रोड अक्सिडेंट में मेरा पैर फ्रेक्चर हो गया इसलिए शूटिंग कैंसल हो गई है ओ नू जा हो गया आज शूट कैंसल हो गया है उसके लिए इतना बुरा लग रहा है तुम्हें शूटिंग होगी तब चली जाना ना है मेरा दोस्साई है न उसने रियलीटी शौ के लिए सेट लगाया है वहां कोई जेम्स जैक्सन नाम का डिरेक्टर है ठोड़ा मैं और मेंटल है लेकिन रियलीटी शूटिंग का किंग है वो एक दो दिन में उसकी शूटिंग शूरू होने वाली है अगर ये जाना ही चाहती है तो इसके लिए मैं एक बार उससे बात कर लूँगा जीम्स जैक्सन जीम्स जैक्सन कर गृँगा क्या मुईक्सThe हुँगा अधिन इतना माना फिर भी नहीं डूटी कौन सी चपल है यह चमत का चपल खाल अधर जाएगी लेकिन चपल नहीं तूटेगी जब इसके थोट्स इस तरह के हैं तो पता नहीं खुद कैसा होगा बाई एलेक्शन के डेट फिक्स हो चुकी है लेकिन हमारे तरफ से कैंडिडेट कौन है यह अब तक फिक्स नहीं हो पाया है उस जिगह से हमारे खिलाफ कोई भी कैंडिडेट उतरने की हिमत नहीं कर पा रह अपना काम तो करना ही है तब ही सही रास्ता मिलेगा पर्शूपति का नाम भेज दो कि अधिया है क्या हो रहा है पूरी तो यहां पर आकर क्या कर रहे हो तो सर एंपी सीट के लिए पहली बार नॉमिनेशन भर रहे हैं थोड़ा सेलिबरेशन तो बनता है ना पटाके पटाकों के शोर से लोगों को डिस्टर्ब होता है इतना भी नहीं पता तुम्हें पटाकों से आसपास के लोगों को डिस्टर्बनी होना चाहिए कॉमनसेस नहीं क्या आप आए मेरे साथ आप और मैं मिलके इस दिवाली का सेलिबरेशन मनाते हैं आए पकड़ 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 झाल प्झाल प्याद़ी किर दो पिता दो एंप इंचानीं प्यूश प्यूश पिता झाल प्यूश एंचानीं जदाना झाल जदा ही जए है कि दौलत कमाने के लिए पावर का होना ज़रूरी नहीं है लेकिन खांदान को बढ़ाने के लिए लड़के का होना भाहुत ज़रूरी है पावर चाहिए या परिवार चाहिए जल्दी डिसाइड कर लो हमारा फेंका हुआ पहला पत्थर भेश्ट हो गया उसकी राजनेति पकड़के आगे हमारी चालिया बंदू की गुली काम नहीं आएगी अश्वच जी को ज़रा हम ट्राई करें तो राणा जी हमारे मैटर में टांग नहीं अडाएंगे फॉरें रिटर्ण जनता के लिए हमेशा लड़ने वाला एक सच्चा सेवक है वह राजनीति में इंटरेस्ट नहीं है अब तक दो तीन पार्टी वाले कोशिश कर चुके हैं लेकिन सबको निराशा ही हाथ लगी है अगर हम उन्हें मना ले तो रोणापूर में हम अपनी पार्टी का जंडा फैरा सकते हैं लेकिन मनाएगा कौन चार पैसों के लिए इंसान गंदगी को भी टोकरी में डाल कर अपने सर पर ढोता है ऐसे में अगर हमारी पार्टी को कोई अच्छा इंसान मिल रहा है तो इसमें हर्जी क्या है अगर अगर आप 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 है आप माना उस दिन मेरी मिस्टेक थी पर आज तो आगे जितनी स्पीड से जाते हैं रिवर्स भी उसी स्पीड से आते हैं क्या सब उतर कर देखिए कि मेरी स्कूटी कितनी डामेज हो गई है उतर ये देखिए न क्या करें अभी चन्ने में आंथी तूफान आता है तो रोणापूर में बिजली के साथ बारिश होती है क्या कर देखो क्या हालत हो गई है ऐसे और टुकडे-टुक्डे हो गए है यह स्कूटी मेरी दीदी और जीजुने मुझे दी अब घर वाले पूछेंगे तो क्या चेबाब दूगी मुझे तुम पर बहुत गुस्सा आ रहा है आखिर तुम्हें ड्राइविंग लाइसेंस किसने विश्ण गाड़ी को गैरेज में ले जा मतलब इसके रिपेर हो रही तक मैं यहां रोड पर खड़ी रहूंगी मुझे और जिटली किसी से मिलने पहुशना है मेरा सारा प्रोग्राम जापट हो गया आवाज अच्छी है लेकिन वॉल्यूम कम करोगी तो और भी चलो ड्रॉप कर देता हूं मेरी स्कूटी अरे बहन जी आप जाए रिपेर करवा के पहुचा दूंगा आतर नमस्ते मेरा नाम रगुवीर वान्ड़ी जानता हूं आप गुरुकांत वान्ड़ी जी के भाई हैं बैठिये कहिए क्या कर सकता हूं आपके लिए आपका कारिक्रम में टीवी पर देखता रहता हूं समाज सेवा के लिए किये गए काम मैं पेपर में पढ़ता हूँ आपका प्रकृती से प्यार और जन सेवा के बारे में सुनकर मुझे बहुत गर्व होता है नाम कमाने से कहीं ज्यादा मैं इसे अपना फर्द समझ के करता हूँ आपका आने का मकसद आने वाले कुछी दिनों में रोड़ापूर में एलेक्शन होने वाले हैं आप जब भी धरने पर बैठते तो हजारों लोग आपके पीछे रहते यह इस बात का सुबूत है कि वो लोग आप पर विश्वास करते हैं हमेशा जनता की भलाई चाहने वाले आप राजनीती में क् कि छास पेजिये है कि भागवान के लिए बुरा मत मानियेगा मुझे राजनीती में विश्वास नहीं है अपनी खातिर न सही जनता के खातिर भविश के लिए एक बार सोचिये तो सही भविश मैं नहीं बता सकता लगता है आप मुझे अच्छे से नहीं जानते अगर मुझे जानते तो इतनी दूर नहीं आते आप आप जा सकते हैं कि आप जब भी जनता की आवाज बनेंगे हमारी सरकार का सहयोग हमेशा आपके साथ रहेगा भूलिए गमक्त कि अपको अपको फोन कराकर अपी स्कूर्टी ले जाओंगी थैंक्स अरे ऐसे कैसे कर सकता है यार वो कितनी देर से फोन लगा रहा है उसको कोई खूबसूरत तड़की आया तो मेरा नंबर उससे दे देना ठीक है कौन है जो ऐसे कमर जुका के खड़ा है गडारी नगपा गडारी नगपा है तो क आपके बच्चे कितने हैं पांच बच्चे हैं पांच बच्चे पैदा करते के बाद इसका यह हल होगा ना धन्यवाद देखें गडावी नगपा जी किसी भी गाहों से आधी रात को स्ट्रीट लाइट के नीचे सर पर गमचा और कर चेरे में रंग पोत कर बीच रास्ते म का समझ गये के नहीं देखो अब क्या है आपको ढूंड तो एक लड़की यहां पर आई है सामंता या शुरूती हसा फिरोईन धोंडने आएंगे आपको आपको अरितिक रोशन हो रोशन नहीं जाक्शन है हाई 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 सारी इस बार मैं बुढ़ों का प्रोडाम कर अगली बार फेमेल औरियंटेट करूंगा तो आपको एमेल कर दूंगा आप जाए को मैं यहां आक्टिंग करने नहीं आई हूं आपकी साथ अससेस्टन डिरेक्टर का काम करने आई हूं कि अपने आप कहां से आगी रही मचली खुद्जाल में फसने आई है अब मैं जो सो अब मैं जाएंगे तो पकड़े जाएंगे तो जल्दी से में अप रोमें जाकर के में अपकेट ले किया वार्ना चेरे पर लेपस्टिक के निशार लग जाते हैं यहां खूब सूरत है अब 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 बाई इसे सेना जी ने भेजा है बाई के राइट हैंड यह यहां तक आये हैं मतलब कोई नो कोई इंपोर्टेंट मैटर होगा बाई ने कहा है सिंह गाड के साथ अपने ट्रक लेकर वहां पहुचेगा कुछ भी हो जाया वह माल मिस नहीं होने चाहिए रात दो बज़े से पहले अच्छे से सब काम हो जाना चाहिए समझ गह ना अधिए ट्रक में आरण में देखा होगा लेकिन आज कुछ और ही वेठोगे कुछ अधिए गड़ा पोर्ट एरिया से आया है इसमाल गाड़ी के अलगलग तब्बे में सो एक वेगन में हमारा माल आ रहा है त्रेण रोकने वाले पॉइंट से पहले हमें अपना काम करके वहां से निकलना होगा जल्द से जल्द अनलोड करके इस ट्रक में भरना है वहाँ स्टेशन में पुलिस की टीम पहुंची रही होगी जब तक वो तुम लोगों के पास पहुंचे वहाँ से निकल जाओ इतने सेरे पैसे छोड़ कर पैसे जाते हैं तो जाने दो तुम लोग वापस आजा यह भाई का ओडर है पुलिस तक इंफार्मेशन पहुंच चुकी है और हमें वापस बुलाया जा रहा है फर्स्ट टाइम क्या आपकर उस समझ में नहीं आ रहा एक चांस है क्या है वो उनसे पीछे वाले पॉइंट पर ट्रेन को स्टॉप कर लें तो मटेरियल अनलोड कर सकते हैं उस पॉइंट पर ट्रेन नहीं रुकती है और रुक गई तो किसी तरह ट्रेन को रुको भाई ट्रेन तो पास हो रही है एश्च ट्रेन पास हो गई वहाँ से स्टेशन का डिस्टन्स लिमिट होता है ट्रेन की स्पृइड लिमिट होती है मॉविंग में हम मटेरियल को अनलोड करेंगे काशी सब लोग उसे फालो करो कि आपने उसे फालो करने के लिए कहा और वो फरार ही हो गया भाई का कहना मानना चाहिए यहां से वापस चलते हैं प्रार हुआ हुआ है प्र॓र स्चल लिमिन 2 खिरूप गणा, गणा, तुम रिस्क ले रहे हो, वापस आजाओ गणा अगले स्टेशन में पुलिस मॉले है, वापस आजाओ लेरी फाक तुनो, गणा वापस आजाओ हमापस ड्रैयन दो, वापस आजाओ गणा, प्रैयने डवापस, वापस आजाओ नहीं कारा कर दिए वाद सब्सकार पीड़ल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल हलो है कि या सर मैं कितनी बाहर कर चुकी हूँ कॉल पिक अपक यू नहीं करते इरादा क्या है आपका हाँ रासा लिफ्ट देकर पुरी की पूरी स्कूटी हजम करने का इरादा है क्या कौन-कौन से इक अपाड़ी वाले को जानते हूं कौन-कौन से पाट कहां-का वेचे हैं कैश कलेक्ट कर लिया क्या यह जीब तुम्हारी ही है यह यह भी चौरी की है रुको एक मिनिट रुको पुलीस में कंप्लेंड करूंगी तब पता चलेगा हलो तुम्हारी गाड़ी कल शाम कोई पहुंचा दी गई यह तुम्हारे घर स्कूटी मेरे घर पहुंचा दी है कहानी बना रहे हो वो भी मेरे साथ अच्छा एक बात बताओ तुमने मेरी स्कूटी मेरे घर तक कैसे पहुंचाई मेरी स्कूटी पर मेरे घर का अड्रेस प्रिंट था क्या हर गाड़ी का आर सी बुक और डॉकुमेंट्स तो होता ही है उसमें पिन कोड़ के साथ ओनर का एड्रेस भी दिया होता है बोल दीदी कल कोई मेरी स्कूटी घर छोड़ गया था क्या ओहो मैं तो तुझे बताना ही भूल गई कल शैंप कोई छोड़ गया था क्या शकल से तो बहुत अच्छा लग रहा था मैंने कहा चाय भी कर जाओ पर ऐसे ही चला गया लेकिन तू के पूछ रही है ओके मैं बात मे क्या इजपी करना लोगों की आधत सी बन गई है इसलिए तो सोरी कह रही हूं सॉरी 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 प्लीज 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 अब कर दोगो एक प्लेट डूसा है जोसा ये को जोपी भाई जोसा वेटड़ हलो काशी एक मिनिट है शब्री बात करना चाहते है जी भाई फोन गणा कोते है हाँ भाई सेयद अली को रोक कर रख मैं असे इन वहाँ पहुच रहे है ठीक है भाई भाई जा और गर्मा गर्म लेकिया चाको का काम तब तक है जब तक उसमें धार है जब तक बुलट है तब तक ही गन की वैल्यू है और हिम्मत वाले चिगर की सांस रहने तक वैल्यू है हाँ से निकले हुए माल के लिए तुने जो रिस्क उठाया ना उसके लिए तेरा डंका पिट रहा है मेरे दिल की तो मुन्ना है कि मैं भाई से एक बर मिलूँ किस्मत वाला है तु तेरा नाम भाई तक पहुंच चुका है गय हुए माल के लिए रिस्क उठाया उसके लिए मुझे यहाँ आये चार-पांच साल हो गए दादी मा से मुश्किल से दो-तीन बार ही मिल पाया हूँ मैं बैस इस वक्त सिंग अगर वहाँ पा रहे ना तो यह सब उसकी मेहनत का फ़ल है सब्री के बारे में मत पूछो उसका घर बीवी बच्चे तक को मैंने कभी नहीं देखा तूने कभी भाई का घर देख लिया तो शौक हो जाएगा फुल सिख्यारिटी उनके आगे देखो पीछे देखो जहां भी देखो बाप रह बाप भाई के कमरे के बारे में तो बहुत सारी बाते पता ही नहीं है वो जिस कमरे में रहते हैं ना किसी की एंट्री नहीं है उनकी बैठनी की कुर्सी से लेकर सोने का पलंग तक सब कुछ गोल्ड है एक राजा के जिन्दगी जीते हैं वो मतलब के काम के सिवा, किसी से कोई संबन नहीं, एक बार मैं उनका कमरा देखना चाहता हूँ, क्या कर रहाther है भाई, मैं जो बोल रहा हूं, उसे लिख रहा है क्या, उसमें तुम मेरा नाम मन लिख देना यार, वरना मेरा गेम बच जाएगा, कब से लिख रहा है लेकिन एक लाइन भी नहीं लिख पाया बाई के बादे में लिखने को सोचा तो पेन ने भी सपोर्ट नहीं किया मैं जा रहा है यार सीन दा रही है बाई गुट नाइट अब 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 कर अब अब इस तरह आप वीश रोग में बैठकर आने जाने वाली लॉरियों को रोक रहे हैं क्या यह सब आप अपनी बात रखने के लिए कर रहे हैं यह बात सभी लोगों को पता है माइनिंग के काम के लिए सालों से ट्रक मिट्टी ले जाकर जमीन को खोखला कर रहे हैं जिसकी वज़े से किसानों को परिशानी होती है इसकी वज़े से पलूशन भी फैलता है हर्याली पुरी तरह से खत्म होती जा रही है एक्सिडेंट भी होते रहते हैं जो कि बहुत ही गलत है इन सब के खिलाफ हमने आफिसर से कितनी बार कंप्लेंट की लेकिन कोई फैदा नहीं हुआ मैं पूछता हूँ कि इस इलिगल काम के लिए आखिर कौन है जो जिम्मेदार है वो भैरती रणकल अब तक हम बहुत कुछ खो चुके हैं इसे बंद करवाए भिनान पीछे नहीं हटेंगे बंद करो, बंद करो वो बुढ़ा हमारे काम के बीच में आ रहा है आज उसकी लाश उसी के ट्रक में डाल दूँगा तुम्हें अच्छी तरह पता है रोणापुर के किसी मैटर के लिए हम किसी भी हद तक जा सकते हैं नमस्कार अश्वत कोटारी को छोड़ कर इस समय जो आंदोलन आप कर रहे हैं इससे कोई फायदा नहीं आपकी आवाज यहां उड़ती हुई धूल से टकराने के अलावा भैरवी राणा के गेट तक भी नहीं पहुच पाएगी वो जब तक कांदोलन खत्म नहीं करेगा हम ट्रक रोड पर ही रोक कर रखेंगे अपनी ताकत के बलबूते वो सुरंग से रास्ता बना कर ट्रांसपोर्ट जारी रखेगा क्या करना इसका फैसला सिर्फ भाई कर सकते हैं आपके जैसा अच्छा इंसान जलता के साथ है फिर इन पर कोई फर्क नहीं बाद इसका कारण उन सब को रोकनी की हिम्मत आपके पीछे जो बैठें उनमें नहीं है उसके लिए हाथ में पावर चाहिए इन लोगों के अधिकारों की रक्षा के लिए आपको राजनीती में आना ही होगा अधे। आपके के लोगों करी बादनी बादनीती आपके लिए अ ठीके छोजा सब्चान, तुम थे नहींट, तुम तुम आपको बहुति, सब बर्बाद कर दिया, हमें बर्बाद कर दिया, तुम सब ती बर्बाद होगे, मिट्टी में मिल जाओगे तुम, मिट्टी में मिल जाओगे, फर्माद हो जाओगे तुम भी हमारी सिपोर्ट में जितने लोग्यों सब छोड़के भागे क्योंकि उनके घरों को जला दिया है भाई वो वेदावती है, भाई की छोटी बेहन, लेकिन भाई बेहन के बीच बाच्चित वर्षों से बंद है, वज़ा सबको पता है, सिर्फ भाई ही नहीं, उनके साथ जितने भी लोग हैं, यो नहीं कसम नहीं करती, लेकिन सेक्यूर्टी गार्ड्स इन्हें फालो करते रहते हैं वह बाई एक डम हीरोईड माफिक आरही है, इसी वक्ति सके पेटूल कातम होना था, कोई हिरोईड जिरो साइज फिगर मेंटेंड करती है, तुमने भी जिरो साइज फिगर मेंटेंड किया, अब तुम्हारे साथ एक सेलफी लेते हैं सेलफी चाहिए हम सब को तुम्हारे साथ एक एक बार सेलफी लेने दोगी लेकिन कैमेरा ओपरेट मैं करूँगा अरे आ गया हीरो भी आ गया तू हीरोई है ना बोलना हीरोई है ना पीने के बाद भी तू करेक्ट बोल रहा है टू मिनिट्स बात करके आता हूं जब देखो तब अकिली खूमती रहती हो आधी रात को भटकती हो यहां तुम्हारा राज चलता है क्या किसी अच्छे से लड़के को प्रपोज करके उसे अपना जीवन साथी बना लो तुम्हारे लिए अच्छा रहेगा प्रपोज करने के लिए तो मैं भी तयार हूं जब किसी अच्छा यू किसी अच्छान की खलता हो अच्छार करने की साथीशड़कर तो Moż़ता किसी तो किसी अच्छाना आ तुम्हार किसुम्हार लिए जगल ओभव Hare cœ पसी एख किसी कर दो को दो खटिए झानल 20 प्रेंगह पeder हो व्राइ़ आप दूद्ध कर दूद्ध कर दूद्ध कर दो जाए बच्पन में पोली ट्रॉप पिया है यह सोच कर जवानें आवारा घर्दी नहीं करनी चाहिए हाथ पैर भी टूट सकते हैं हमेशा पीमार हो यह ज़रोड़ी नहीं कि अब मैं सिंगल रहने के बारे में नहीं सोचूंगी जैसा लड़का मैं चाहती हो ना वो मेरे सामने खड़ा है पश्तर है तुब्ही कभी कोई नहीं दो सकता हुई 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 मरने से पहले दर्द होना ही चाहिए है वर्दी पहनाओ इसको जल बता तुझे ट्रेन में मटेरियल वाली बात किस ने बताई हमारे डिपार्टमेंट का एक आफिसर तुम्हें रोनापूर में सपोर्ट करेगा तुम्हें जो भी चाहिए उसका इंतजाम बूख कर देगा लेकिन उसके चेहरे से तुम्हें जाना है और वो भी तुम्हेरे इस बात का तुम्हें पूरा नहीं होगा तुम्हें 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 ट्रेन में मटेरियल आ रहा है इस बात को लीग करने वाला ये है कि मार इसे मार इसे और तुम्हें कॉप और इस मिशन पर जा रहे हो इस बात के बनक किसी को भी लगनी नहीं चाहिए यहां तक कि तुम्हारे साथ जाने वाज़ा साहिक हो भी नहीं करते है भुष झाल आव जडु पाल एंग जड़। कर दो कर दो कर दो खीजनु फ़ना प्रान इंघ रुट्रासान तीवट स्वरसंत्त वीवां वन्नकम वाराण एकानमयाचा बेद हो इनाप्च किर्नाप्च किव्धध नाना इनक उतिंनंगम, मेडोधिंधम कित मुथालं शारावनायसंक्रत्षो लुँ छुटनों विसमायों एकान मकम जिक्षें मुड़ एकान शुटनामस एकान एकनात के मौत को एक्सिडेंट समझ बैठे थे लेकिन वो मर्डर था ये पता चल गया ना उसमें जो इनवाल्व थे वो पकड़े गए इसलिए भाई वो कौन है जानने के लिए भंगार के गोदाम में आ रहे हैं मागर तर टो सरे को प्रिक शहँना वीदू क faces आ रहे हैं, जा है कि ना है किन शेंगा उिया झस calend बहाई क परक़ रहे हैं करते ल남 वाल्व भंट फीलिऊ सका ग descriते बहा हैं क्र Passiau को बनाट खाला वुलो कि वहाit आतिक पकलता वaint з det birthday झाल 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 चारो और समुंदर बीच में जंगल वही एक इनसान रहता था जिसके तस सर थे और लोग उसे रावण कहते थे चारो और पहाड और पारिश से ज्यादा खून से भीगी हुई जमीन वहाँ एक योद्धा भी था जिसे लोग रणवीर कहते थे वो अपना सर खुद काटने से भी नहीं दरता था और उन दोनों की सोच एक जैसे ही थी मेरे काम में अडंगा लगाने से पहले हजार बार सोच लेना एक बार सामने आ गए तो गिध की नजर से तो बच सकते हो मगर मेरी नजर से नहीं मेरी नहीं दोनों की नहीं मेरी नहीं दोनों की नहीं बहरवी राणा को फर्स टाइम मस्दीक से देखा वेरी गुड हमारे डिपार्टमेंट को अब सिर्फ तुम से ही कुछ उम्मीदे वची है उसके पास बहुत सारे माइन्स हैं जिसमें पेट्रोलियों माइन्स मेन हैं माइन्स के अलवा उसके और कई सारी कमपनीज हैं उसे मेंटेन करने के लिए बहुत बड़ा सिंडिकेट क्रीट किया हुआ है उस भैरवी के राइट हैंड का नाम है शबरी और सिंग उसका लेफ्ट हैंड है उसके लिए मुझे पुलिस अधिकारी को अपने हाथों से मारना पड़ा उसके इल्लीकल एक्टिविटीज के जितने भी एविडेंस हैं वो मैं कलिट कर रहा हूँ राणा के सामराज्य का खात्मा आज से शुरू हो गया है टिकेट इसारी के दिया तो अच्छा होगा और ये एक्स्क्योज मी सर अश्वजी की लोग आप से मिलने के लिए आए हैं अच्छा इंसान अच्छा इंसान बोलकर हम एक तरफ हटते रहे और अब हमारा रास्ता रोक रहा है हाथ में तक्ता बैनर लेकर स्ट्राइक करने वाला आज बैनर लगाकर सब वोट अपनी और कीच रहा है मुझे आपके पार्टी के ज़र्वत नहीं अकेला ही लाड़ोंगा मिना वज़े किसी जमीन को खो देंगे तो आगे चलकर वो बड़ा सुनम बन जाएगा रणापूर में जंडा तो लहरा सकते हैं अश्वत भी हमारे लिए खंभा बन जाएगा पर हमने कोई तूफान खड़ा किया तो सिर्फ जंडा ही नहीं खंभा भी वखड़ जाएगा इसलिए अकल से काम लोगा अल कर दो आएगा है चल जाएगा आएगे लिए कि जाएगा है कर दो कर दो कर दो झारको प्परिंगky थे आहां कहलो दाध्व कि अइगे भुझ अाम कि अआ आद जाद कर द्टरीर थाओ प्योद्ट कर दो स encara왔 धे जुट पढ कर दो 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 कर कर दो कर दो कर दो स्थेंग भाई आप चुनाव के मैदान से हट जाएए ऐसा भैर्वी राणा ने खबर विजवाई है यह सिर्फ रोडापूर नहीं है रिपब्लिक रोडापूर है यहां जो कुछ चल रहा है गुंडागर्दी लूट मार अत्याचार इन सब के पीछे एक ही आदमी है और वो आदमी है भैर्वी राणा हमारे जैसे आम लोगों का यहां जीना मुश्किल है मैं एमपी सीट के लिए नॉमिनेशन फाइल ना करूँ ऐसा उन लोगों ने धम की दी है मुझे मुझे उनसे अपनी जान का खत्रा है अगर कल को मुझे कुछ हो गया तो उसका जिम्मेदा धैर्वी रंगना ही होगा जो सरकार लोगों की सुरप छड़ा कर सके उसे उखाड कर फेग देता चाहिए तुम कल से काम पर आजाओ निस्मत करना तुमारे लिए तुमारे यह बड़ा भाई इंतजार करता रहेगा प्लीज हाँ शांता सारा अरेंजमेंट हो जाना चाहिए सब लोगों को भेज़ दो हाँ हाँ किर दो उतना है क्या सोच कर तुमने मेरे कपड़ों को हाथ लगाया हर हाथ की कौकात होती है तुने तो दोनों हाथ लगाया अपने पिंडदान का रास्ता तुमने खुद चुना है मौत सामने आई तो बीवी बच्चे याद आ गए तु जिन्द और रहकर भी मरा हुआ है जब तक सौंस है तब तक ऐसी बेवकूफी करने की कोशिश भी मत करना अगर सोच लिया तो हाथ पैर तो रहेंगे इसे गाड़ी में बैठा कर छोड़ाओ जी भाई पोर्ट एरिया में कौन है गणा बेजदों से जोड़ाओ कर दो दो है येलो येलो तुम्हारे लिए स्मॉल किफ तुमने मेरे मामा की जान बचाए ना इसलिए ये मेरी तरफ से तुम्हारे लिए येलो तुम हमेशा मेरे मामा के साथ ही रहना वो बहुत अच्छे इंसान है तुम जब भी आओगे ना मैं तुम्हें ऐसे ही चॉकलेट दूँगी ठीक है ना फ्रेंस अब नहीं कि भाई-बाई-बाई भाई मैंने उसको बोल तो लिया है लिकिन पता नहीं कब जवाब आएगा ठीक है भाई जलो खाना खाते हैं हलो हलो कहां हो तुम क्या हुआ भूल गए हलो याद नहीं है आज मेरे साथ शॉपिंग के लिए जाने का वाधा किया था कब से तुम्हारी रहा देख रही हूं सिर्फ गर्फिन बना लेना काफी नहीं है हमेशा उसकी केर भी करनी होती है शॉप नामबर सेवेंटीन कंगना फाशन्स आलम स्ट्रीट जली से आजाओ बाइक से मत आना ओटो से आना ओजिंट फास्ट करने आई थी शॉपिंग जल्दी खतम हो गई तो मेहंदी लगा लीए तुम्हें तो बहुत देख कर दी एक हाथ में हो गया तो सुचा दूसरे में भी लगा लेती हूं उच्छी महती लेकाना बहुत पसंद है अच्छी लेक रही है ना स्कूटी लागेज बहुत सारी चीज़े हैं इसलिए सुचा तुम्हें कॉल कर लेती हूं ठीके ठीके पैसे देदो हो गया यह लोग भी भाई सुचा बजे उठकर हर रोज वाकिंग के लिए जाते हैं कर दोना की बहुत भाई सार्थ कर दोना है कर दोना का उन्हें करता सुचा बजेए बश्तकर प्रभरा कर भाई प्रफन दोना है उनकी बैठने वाली कुर्सी से लेका सोने वाला पलंक सब गोड का है कर दो लेका से लेका से लेका समय बाला प्राइब का दोड़ा है झाल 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 अरे दीवानो मुझे पहचानो कहां से आया मैं हूँ कौन यारों का मैं यारू हूँ यारी में ये जान लुटा दे जो मैं हूँ डॉन मैं हूँ डॉन मैं हूँ डॉन मैं हूँ मैं हूँ मैं हूँ डॉन टाइम क्या हो गया लगता अज घड़ी नहीं चल रही अरे टाइम बता अभी इसा ही टाइम बता रही है यह एविडेंस प्रूफ सब कलेक्ट कर लिया वैसे नॉर्मली पुलिस वाले चोर को पकड़ते हैं मगर यहाँ पर चोर पुलिस को पकड़ रहा है उस दिन तूने क्या कहा था जिसमें दम होता है उसी की वैल्यू भी होती है तो चल आज वैल्यू देखते हैं आप जिस पर इतना भरोसा करते आ रहे हैं वो भरोसे के लायक नहीं है वो एक अंडर कवर पॉलिस है और वो मेरे जाल में फंस चुका है बसे एक बारा बोलो अभी इसकी खोपड़ी उड़ा देता हूँ हम आण्यू हालो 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 गुरा उसे खातना कर दू हालो गड़ा उसे कृतन कर दो तुझे बुलेट से खुपड़ी उड़ाने का शोक है लेकिन तुझे बताए भी ना अगर मैं तेरी सांसे तुझसे छीन लोंगा तो तेरी आक्मा को शांती नहीं मिलेगी पशोपदी ने आखरी सांस तक केसे के साथ धोका नहीं किया ऐसे आदमी कि तुने सांसे चीन ली इसलिए आज मैं तेरी सांसे चीन लोंगा तुझे नींद नहीं आ रही इसलिए तु यहां तक पहुंच गया आज मैं तुझे हमेशा के लिए सुला देता हूँ कर दो कर दो कर दो मैं वो जो जो है झाल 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 इन प्रफटा जड़ा करो central पर विल गवुल्स आरे बेटा जला रुपना बेटा जला रुपना में बर्बाद उजाओगे नढ़े मिल जाओगे उस दिन तुमने जबर्दस्ति हम से सब छीन लिया था हम सब को अनात बना कर वीट सड़क पे फैक दिया पर मैं गलत थी क्योंकि तुम तो हजारों लोगों के लिए इतनी बड़ी बस्ती बसाने वाले हो मैंने तो कभी यह सब सपने में भी नहीं सोचा था मेरा दिल जल रहा था इसलिए गुस्ते में मैंने तुम्हें श्राप दे दिया था अपना दिल बढ़ा करके मुझे माफ कर दो बेटा मुझसे गलती हो गई माफ कर दो बेटा कर दो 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 झाल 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 यह क्या कर रही हो बेटा, तेरे भाई ने कितने प्यार से बंडे पे तुझे ड्रेस गिफ्ट की थी, और तू उसके दारतार निकाल रही है, नाना जी, कर रक्षा बंदन है ना, इसलिए मैं अपने कपड़े से निकाल कर भाईया के लिए राखी बना रही हूँ, झाल यह कोई जिन्दगी है, सिर्फ नाम का डिरेक्टर हूँ, वाच्मेन की ड्यूटी कर रहा हूँ, अरे वो प्रोडूसर तो देर से आता है, लिकर उसका पीए भी अभी तक नहीं आया, रेडी, कट, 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 बाई, रेडी है, यह देखे, आपके सब्सक्राइब के साथ पहले सारी कॉमिलेशन सीन्स खत्म कर लू, मैं इसक बड़े फ्रेश मूड में हूँ, ओके, सच्पे तुम्हारा हूँ, का सेलेक्शन बहुती सूपर है, बहुती फोटो जेरिक्टर यह तो अरे यह क्या लोकल क्वाटर में मिनरल वाटर मिक्स कर द वो एक्स्पेंड करेंगे तो समझ मनी आयागा, डिरेक्टर मैं हूँ, मैं एक्स्पेंड कर देता हूँ, सर, इस स्टंच सार को तुमने क्या समझ रखा वे, यह वकूप कहीं का, है, श्रिंगार में रवी चंद्र, और कॉमेडी में नर्सिम्हराजू, बहत्दुरी में व यह सब मुझ में है, बता तुझ में क्या है, अद्भुत, टॉक्टर राजकुमार, इन सभी नौर असों को मैं मिक्सर में डालकर घोलकर पी चुका हूँ, और सिल्वर स्क्रीन को फार चुका हूँ, चाहे तो जाके देख लो, तुम्हें यह कह रहा था कि रो, यह श्रप, लेकर आओ मेरी और मेरे कुट्य को घुमाने ले जाओ, बाइदेवे, वाट्स और नेम हा, रक्षा, ओ रक्षा, यह रक्षा से शुरू हने वाली ही रोईने हमारे इस स्टेट में राज करती हैं, अगर तुम्हां कर दो, तो मैं तुम्हारा रक्षा का बच्ष बनने को त लेकर ता सर्वत रहने के पघगलता हिए शरीर, बैठ बैठ कर सुन्वने के पाद भी नहीं पिगलता हिए बंपर है बंपर, रहती है, यह कैसा लोग मुझसे बोलने को और बोल सकता है, डाय लोग ऐसे होनी चाहिए कि थेटर में बैटे सारे लोग उचल के वावा करें तालिया बजें एई डाय लोग चेंज कर दो मैं जरा होके आता हूं रक्षा डॉंट वारी शाम को शूटिंग खतम होने के बाद मिलना हां आरा हम से बैठकर हम दोनों सोच विचार करेंगे ओके आजाओ मेरे दिल के घराओं दे में आजाओ कर रहे हैं मुझे ही अब अंदर जाना चाहिए और रवेंद्र टोनी को ले जाने के लिए बोल रहा है तो सेना जवाब नहीं दे रहा है दोनों पार्टी की आपस में दुश्मरी की वज़े से पूरे शेहर में हाहाकार मचा हुआ है कई लोगों की जाने जा चुकी है और जो लोग इस हादसे में बचकर निकले हैं उन्होंने बताया है कि इस भैंकर विद्वन्स के पीछे शेहर के शैतान भैरवी का हाथ है राजनीटी की आपसी रंजिश्ट की वज़े से यह सब हो रहा है ऐसा मालूम पढ़ रहा है गाड़ी हमारी है उसकी पर्मीशन के बिना बटा कप होड़ना सही नहीं है गणिघ अरेंज करो गुपम्हाण होगया भाई ऐखायि है क्लोनिटी nla पास कितनी गाडिया हैँ अंपर ए ऊठोधर्मीश आहे जाधा न होगी को कितनी गाड़ियों से दी करता हूं उन सब के नमबर बता हूं कि ए त्री फोर एट ट्रिपल नाइन सेवन ट्रिपल नाइन शिक्स ट्रिपल नाइन भाई वेरी गट और अब अश्वत कुटारी पर जिसमें टेक हूं उसका नमबर बता हूं भाई आप क्या क्या चाहरे हो मैं कुछ समझनी पा रहा है हम आतल्च जब कुछ आपके द्यार के मुतादी की छल रहा है आपको टेंशन किसे रखना चाहिए किसे कट करना चाहिए यह तुने अभी तक नहीं सीखा और अपनी जान बचाने के लिए मैं ऐसा किया वाई कि गद्दार होने के साथ साथ ये वफादार भी था इसकी समाधी के उपर एक पूड लगाओ कि इसे क्यों मारा गया ये सबको पता होना चाहिए हमारी वज़ा से इसके परिवार के लोगों को कोई तकलीफ ना हो उसूल के मुताबिक इसके घर में अमाउन पहुचा दो भैरवी राणा के विरुद्ध रन का एलान चुनाओं में उनके खिलाप जो भी गया वो इतिहास में दर्ज होकर रहे गया अश्वत कोटारी जी के विरुद्ध विपक्षी पाटी के उमिद्वार रविंद्र जी सब्तर हजार वोट से विज़ाई घोशित किये गए पूरे रोणापुर शहर में पटाखे गूंज रहे हैं भाई अब हमें उस भैरवी से टक्कर लेने से कोई फायदा नहीं होने वाला दुश्मन सर चाड़कर बोल रहा है हम बड़ी मुसीवत में आ जाएंगे हमें समस्धारी से काम लेना होगा जैसे को तैसा नहीं करना चाहिए पर्ला परिशानी हमें हो सकती है बिल्कुल सही सर हम लोगों को काटो वाले बाग में हाथ नहीं डालना चाहिए सर जैसा कि भाई साहब ने कहा वैसे ही हम अगला चुनाव अपने दम पर लड़ेंगे और जीतेंगे भी जिन हाथों में इस समय गन है उससे तुम्हारा खून का रिष्टा है लेकिन इसके अंदर जो बुलेट है उससे किसी का कोई रिष्टा नहीं पावर के नशे में तुम भले ही अपनी दुश्मनी भूल जाओ लेकिन मेरे सीने में जो नफरत की आग जल रही है उसे मैं कभी नहीं भूल सकता तुम नहीं समझपाओके उसका क्या करना है मुझे मत सिखाओ मैं आपको खुशी से दे रहा हूं अब ना कर रहे हैं मेरे विंतिया भी से स्विकार कीजिए पूलों की अनरसरी में आपके पास इस्विद आया हूं क्योंकि जंता से आपका प्यार निश्वार्त है राजनीती में आप बने रहेंगे तो अच्छा है लेकिन जैस पार्टी से आप खड़े हो रहे हैं उसकी नियत सही नहीं है अगले एलेक्षन में आप इंडिपेंडेंटी खड़े होईएगा बैंक से पैसे निकाल कर इसाब करकी ने रवान करो जी अच्छा भाई टोटल अमाउंट कितना है कर दोटल अमाउंट कर दोटल अमाउंट कितना है कि अगाई चोपर खराब हो गया है सेक्योरिटी से कहकर मैंने गाड़ी अरेंज कराई है सिंग का फोन नहीं लग रहा है काफी देश से ट्राइ कर रहा हूं आप गणा के साथ चले जाएए गणा शबरी भाई सिंग से मिलना चाहते हैं इसलिए मैं मंगलूर जा रहा हूं पर सकता हासिल करने की जो हस्रत दिल में रखी थी उसमें नाकामियाब होने के बाद तुम्हारे हाथ हाया है बिना धार वाला चाकू कल इलेक्शन में तुम्हारी हार जीत का फैसला मैं करूंगा मैं तुम्हें आज ये बता देना चाहता हूं हमारी पार्टी की तरफ से रोडापुर के उमेदवार तुम रहोगे बस मुझे बदले में चाहिए उसकी मात सबरी रामनाथ वोटो की गिंटी में अभी भी आगे है सबरी रामनाथ को मिले हुए वोटो की सख्या अब मैं क्युम साफ्या अबसे अबसे है कि अवार्टी रह रामनाथ यह में अबसे है यह यह में धोटो काहिए कि अतित रहने कि उट्या कि अबसे हां प्राइब रहा हो जड़ हो एक प्राइब रहा है झाल झाल गणाप वो कहें कि चौपर खराब हो गया है वो वो ऐसा सिंग ने कहा था इसलिए मैं वोच चेंज करते ही तुम्हारा टाइम ही चेंज हो गया मेरे खाना खाकर सोने तक तुम्हारी पलकीं भी नहीं जबकती थी तुम्हारे हाथ में चाकू होते वेबी मैंने तुमपर कभी जरा भी शक नहीं किया तीस साल तक तुम्हारे बाल बच्चों के नाम ये काख्जात आज तक तुम्हारे जितना भी सोचा होगा उससे दस गुना जादा तुम्हें दे रहा हूं जितनी जल्दी हो सके तुम्हारे चोड़ कर यह से दूर चले जा मुझसे माफी मंगने की कोशिश मंकर जादा क्योंकि मैं तुम्हें माफ नहीं करें करें तुम्हें माफी माफी करें दूर नहीं है ते रहा है आस तक तुम मेरे जिन्दगी खत्म करने का सपना देखते रहे और मैं तुम्हें मौका देदा चाल बाजी से लेकर खुन खराबित तक अल्जाम मेरे सर पर मर दिया तुम्हें पिर भी अब तक मुझ तक नहीं पहुच पाये हो तुम्हारी तरह अगर मैं अपने दिमाग में सोच भर लो तो तुम दोनों भाई मिलकर पार्टी का जंडा नहीं पत्तं गुडाते हुए नजार आओगे और अगर अपने तुम्हारा दिम नहीं भरा है तो एक को शिशोर करके देख लो मामा यह किसने बनाया है वो तुम्हारी माँ जब तुम्हारे जीतनी थी तब बनाई थी मैंने वो मैं हूँ और यह तुम्हारी माँ मामा आप और मम्मी बात क्यूं नहीं करते हैं तुम्हारी मम्मी मुझसे बहुत नाराज है बिटा पैसों के लालच में आकर ड्रग माफिया के साथ मिलकर ट्रस्टेंडर में जितने भी हॉस्पिटल्स अगरे हैं उसमें मिट्टी और पत्थर सप्लाई करते थे इतना ही नहीं जहां जिन्दगी जी रहे थे वहां उसके जीजा की वज़े से जीना दूबहर हो गया था बेहन के पती है ये बिना सोचे ही उसे मार डाला उस दिन से वेदा बेहन ने भाई से बात करना छोड़ दिया हुआ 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 ह बोशब्द के साकर्ण कावतै थैक सब्सक्तारा से शुरू हो जाए तो भी रूखनें कोई और तो यहां पर है नहीं अपने आपको बोल नहीं क्या वह सब छोड़िये आपके नौरस का चलेगा उसने ऐसा मारा कि मैं कौन से रस में था और कौन सा निगल गया कुछ पता ही नहीं चला तोड़ा आगे करना अगुद मॉनिंग इसके यहां आते ही पूरा का पूरा सेट सेफ हो जाता है पर नहीं सेट में तो आर्थकुएक आ सकता है टरें डिरेक्टर मुऊ है एफ जो पर फ्रेश हो किया वाप नो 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 रही फिल्म इंदस्त्री में आपकी अरे आया वाई राइटर जल्दी के पास बस्टॉप पर एक खूब सुरत लड़की खड़ी है अप उस बस्टॉप पर आते हो अगया उसे देखते हो पसंद आती है लग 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 मुझे तो बहुत पसंद आई वो तुमारी तरफ मुड कर देखती है तुम सीटी बजा कर उसके सामने जाकर खड़े होते हो कुछ दिर खड़े लेने के बाद तुम अपना हाथ उठाते हो हाथ उठाकर कहां रखना है कंदे पर रखते हो अब हाथ ही रखना है या कुछ और भी करना है अपने हिसाब से नहीं हमारे वह कैसे खीच कर देंगी वहीं पर यह पाद लड़की को अपनी सेफ्टी के लिए कराटी की ट्रेणिंग लेनी चाहिए यह मारा कॉंसेप्ट है अब तुम्हें आल देखता हूं तुम्हें देखता ह इस क्लाइब एक सीन में तुरा सा चेंज रही कर सकते क्या वेड़ी साइलेंस केमरा आक्शन आक्शन सिस्ता तुम्हें देखकर मुझी अपनी सेफ्टी के बारे में घबराहट हो रही है बट नो प्रोब्ल्म मैं तो छेड़चाड करूं हां दूर तुम्हें खड़ी होके जिसके बारे में सोच रही हो क्यों न वो मैं खुद ही बन जाओं क्या वो क्या वो क्या हूं बुरी तरह से तोड़ दिया भाई यह तो रस निकल रहा है जल्दी से तोड़ रहा है आओ आओ ना तुम्हें कुछ दिखाती हूं आओ कि मैंने बनाया है आज मामा का बद्दे है ना इसलिए तुम किसी को बताना मता यह मामा और यह मम्मी वो मैं हूं और यह तुम्हारी माँ हूं मेरे स्कूल में टीचर कहती है कि मैं एडिशन सब्ट्राक्शन मार्टिप्लिकेशन सब समझ लेती हूं लेकिन मामा और ममी बात क्यों नहीं करते यह नहीं समझ पाती है अंकल वो सब आपके भाई से मिलने आये हैं कोई रिश्टा ना होने के बावजुद इज़त से उन्हें बढ़ाई देने के लिए पचास सौ मील दूर से यहां आये हैं और आपका तो खून का रिश्टा हैं उसके बावजुद भी आप उन से इतनी दूर हैं हजारों लोगों से बढ़ाई मिलने के बावजुद उनकी नजर अपनी बेहन की तरफ उम्मीद लगाए देखती रहती हैं सुचिए उनके मन में कितना दर्द भरा होगा हजारों को इनसाफती लाने वाला आपका भाई भैर भी राणा अपनी छोटी बेहन से असेनी अतर्द वर्षों से सहता आ रहा है तो इसके पिछे कोई ना कोई वज़ेच जरूर होगी दो मिट्टिक के पुतले को बना कर उनमें जान फूंकने की कुशिश उस नन्नी बच्चीने की आप ही बताई ये खाना परोसने वाली एक बेहन एक बाई से मुग कैसे फेरेगे इतनों के इंतिजार करने के बावजूद वो इसी उमीद से अंदर तनहा बैठ है कि मेरी बेहन मुझे सबसे पहले विश्च करेगे बेहन के ना तेही ना सही खुद को इन हजारों में से एक समझ कर बाई को विश्च कीजिए काने काया दुद में ने भाया मैं उनका इंतिजार करें तो मुझे से बादा करोगे कैसा बादा भाया तो मुझे छोड़कर कभी नहीं जाओगी यह नहीं पुछोगी क्यों तेरा पती अब कभी नहीं आएगा है पती अब करेंद। को पती अब बादा भाया है गो होगी नहीं यह परेंद। झाल पती अबादार क्यों कर दो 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 मैया मेरे पती गलत इंसान थे इसलिए अपने उन्हें मार दिया यह बात आप मुझे बता सकने थे न कैसे बताता तुम्हें मेरी बनाई हुई लकीर को लांग कर तुमने उससे प्यार किया था जब मुझे ये पता चला तो हिम्मत नहीं हुए कि तुम्हें बता हूँ इसलिए मैंने उस बात को राज ही रखा क्योंकि वो एक दोके बाद इंजान है ये बाद तुम्हें पता चलती तो तुम्हें जिंदगी बर तड़कती रहती इसलिए तेरे भाई को ही बुरा अभी बनाकर तुझे खुश रखने की कोशिश की मैंने हुआ कि दौश रखने की की दौश रखने की बनाकर अगर करें दौश तक भाई की वज़े से रोणापना था तक है अपूर हमेशा खुशाल रहा है लेकिन आज तुम्हारी वज़े से अपने भाई को खुशी मिली है तुमसे कुछ बात करना चाहते हैं तुम्हें कमरे में बुलाया है आओ गणा आओ बैठो पताने क्यों आज मैं बहुत खुश हूँ इतना ही नहीं अज हर किसी का चेहरा खिला हुआ दिख रहा है बहुत से लोग गेट के बाहर हैं कई लोग गेट के अंदर हैं और कुछ लोग तो घर के अंदर हैं लेकिन तुम तुम तुमने यहां जगा बना ली है बहुत साल बीच चुके हैं आज मेरी बहन ने मुझे बहिया कहकर बुलाया वह यह आज फिर से सुनी आज मांगो तुम्हें क्या चाहिए मांगो बिना जिशक के मांगो जो चाहिए वो मांगो इंसानियत की नजर से जब मैं देखता हूं तो आप समाज के लिए देवता का रूप मुझे दिखते हैं वहीं फर्ज और कानून की नजर से दिखा जाये तो सरकार आपको एक शैतान की रूप में देखती है यह कभी हैसास नहीं हुआ सरकार कौन सी सरकार बारा साल की उम्र में मुझे अनात कर दिया वो ही सरकार मदद मांगने नहीं हक मांगने के लिए चपल घीसी सर भी खपाया नींदे गवाई क्यों वही सरकार भगवान ने इंसान को बनाया है लेकिन उसकी विवस्था राक्षसों के हाथ में देदी खाना भी नहीं खाने देते जब देखो जनता जनता करके मरते रहता है ला सबको उनका हग दिलाने के लिए मैंने कई अप्लिकेशन्स दिये हैं लेकिन आज तक जवाब नहीं मिला तेरी लिखियोई रद्दी और इस फैल का जवाब देता रहा ना तो मेरे हाथ दुख जाएंगे हम जिसे गरीबों के मेहनत की कोई कीमत नहीं है अरे नहीं नहीं बहुत कीमत है बाहर एक वड़ापाओ की गाड़ी है ना ये सब अगर वहाँ ले जाकर दोगे तो इन पेपरों के बदले में वो तुम्हें एक दो गरम वड़ापाओ भी दे देगा वड़ापाओ खाते हुए बाप बेटा घर निकल जाओ टेंशन किस बात की है लोगों के हक के लिए लड़ने वाले मेरे पापा पर से उन लोगों का विश्वास पूरी तरह उट गया ये सोचकर पापा को अटैक आ गया उसके बाद उनके पेट में काफी तकलीफ शुरू हुई अस्सानियत दर्ध हुए जो पढ़ता गया उनका इलाज करवाने के लिए पैसा हमारे पास नहीं था और उस दर्ध ने धीरे धीरे उनकी चान दे लिए पापा की वो चीक आज भी मेरे कानों में खूंच रही है उस दर्ध ने उनकी जान दे लिए और फिर उस दिन मैंने एक बात बड़ा फैसला लिया करीबी को इस गाउं से हमेशा के लिए खाड़ कर भेगने का फैसला आज में जो कुछ भी हो उसकी वज़ा वही है इन गाउवालों को ये नहीं पता की राशन काट क्या होता है लेकिन मरने तक मैं एक को भी भूखा नहीं रहने तूंगा जरकार की मदद क्या होती है नहीं कर दिया है सिर्फ मसाला बेशनी के लिए यहां अंग्रेजों ने 300 सालों तक इस देश पर राज किया और इसे लूटा ऐसे में मैं अपने गाउंवालों के लिए औरों को लूटता हूं तो उसमें गलत क्या है मुझे कोई छुड़ों भी नहीं सकता मुझे कोई नहीं चुड़ों मुझे कोई नहीं सकता है मुझे कोई नहीं चुड़ों। झाल झाल अब उससे अरेस्ट किया जा सकता है जितनी यल्दी हो सके बहां से सेफली निकल जाओ झाल और प्रेवार बार्फ और अधर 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 यूगार अगर अधर यूगार अधर इंद है झाल झाल इसे कहते हैं ग्रिह युद्ध, मा की बोक्स से चन्म लेने के बाद, दाड़ी मुच निकलने से लेकर बाल सफेद होने तक, एक पार्टी के लिए दिन रात पसीना बहा कर मेहलत करते हैं, जिसके फल के रूप में किसी एक को सियम बनने का मौका मिलता है, या आज नहीं तो कल मेरा छोटा भाई सियम की कुरसी पर बैठे गई, उस एक पल के लिए पूरी रात अपनी पल के जपकाए भिना, सूरज निकलने का हम इंतजार करते हैं, लेकिन अपने पैसों के बल पर एक राक्षस, रातों रात मेरे सारे एमेलेस को खरीद कर, अपने मन माफिक किसी को सि मन्डी को, भैरवीर राणा को अपने रास्ते से हमेशा हमेशा के लिए हटाना चाहता है, ये रगवीर वान्डी, मैं अपनी आती चाती हर सांसों के साथ, उसके मौत की काम न करता रहता हूं, और ऐसे में दूस के लिए रक्षा कवच बन कर बीच में आया, इसी लिए इस कवच को हमेशा के लिए उखाड़ कर भैक रहा हूं, मरने दो इसे, इसके लिए एक भी गोली वेस्ट करनी की जरूरत नहीं, सारी गोलियां उस भैरवी राणा के सीने में उतरनी चाहिए, मेरी समाधी के लिए, एक मुठी सिमिंद या एक भी इट का उपयोग मत करना, तुम जो भी करना, सिर्फ चंता के लिए करना, तेरे कहने के मुताबिक मेरे दिल को अभी तक सुकुन नहीं मिला, वो मिलेगा तेरी मौत से, है, बहुत बड़ी बड़ी डिंगें तुने हाकी है, लेकिन मैं सिर्फ एक ही बात कहूंगा, क्योंकि मेरे बात की वेल्यू तुछ से कहीं ज्यादा है, इसे आसानी से मत मरने देना, मेरी आखों को धंड़क नहीं मिलेगी, रिल्वार प्रजर के वाराएट violence, क्योंकि शुद रव compose बbb Chip Halo. क्योंकि मिलेएष ईसिता दिए अ草नไсл자, जहीं मिलेएट है, तो जहीं मिले मौत पुरे आफ से पिएसे कहाएए़ को रिमागरा कर दो YouTube लुए. एखूब कर ठाइख कर लुटयँ办 करें इथ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो औा हुआ कर दो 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 अभी तक तो यह नहीं समझ पाया कि तेरी बातों से कहीं ज्यादा मेरी परदाश्ट में ताकत है यह जान कर लेकिन अब कोई फायदा भी नहीं होगा अभी तक मैंने एक बात तुमको नहीं पताई गणा एक जाबाज सीवियाई ऑफिसर है मैं यहाँ आया था भैर वी राणा के लिए जो मुझे गिराफ़तार करने आया वो खुद गिराफ़तार हो गया क्योंकि उसे मुझ पर अभीमान है सरकार की नजर में वो एक शैतान है लेकिन चंता की नजर में वो एक फरिष्टा है गणा ने मेरे लिए बहुत कुछ किया है लेकिन मैं उसके लिए कुछ नहीं कर पाया बंशा से अभी तक मैं चूरी ही करता आया अब उसके बताय हुए रास्ते पर चलकर अच्छा बनना चाहता हूँ अउप्रेशन खत्म होने तक किसे तीसरे विक्ती को ये बात नहीं पता चलनी चाही इसलिए मैंने तुम्हें ये नहीं बताया I'm sorry मेरी बेहन और उसके बच्चों का खया लगना हुआ है झाल झाल